नमस्ते फ्रेंड्स, SUBSCRIBE कीजिए अपने चैनल को, बेल आइकन को दबाइए ताकि आप अपडेटेड रहें नए वीडियोस के लिए। दोस्तों, ये मेरा पहला वीडियो Hindi में है। मैं इस वीडियो में PHOTORESPIRATION नाम के एक टॉपिक को डिस्कस करूँगा। PHOTORESPIRATION में दो वर्ड हैं, फोटो जिसका मतलब होता है लाइट, रेस्पिरेशन मतलब क्या, एक ऐसा प्रोसेस जहाँ पे हम ऑक्सीजन अंदर लेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर देंगे। सो इसे हम कहते हैं PHOTORESPIRATION। PHOTORESPIRATION में सबसे इंपॉर्टेंट एंजाइम जो एक रोल प्ले करेगा वो एंजाइम का नाम है रुबिस्को। रुबिस्को एंजाइम आपने केल्विन साइकिल में भी पढ़ा है, जिसका फुल फॉर्म होता है राइबुलोस बाइफॉस्फेट कार्बोक्सिलेस। और इस एंजाइम की खास बात यह है कि ये एक थर्मोलबाइल एंजाइम है। थर्मोलबाइल मतलब ये कि जो जरा भी टेम्परेचर के ऊपर नीचे होने पे अपने वर्किंग एनवायरनमेंट के अपने नेचर को बदल देता है। जैसे अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो रुबिस्को का नेचर कुछ और हो जाएगा और टेम्परेचर कम कर दिया तो रुबिस्को का नेचर कुछ और हो जाएगा। इसी के लिए हम इसे थर्मोलबाइल एंजाइम कहते हैं। जैसे मान लीजिए एक कंडीशन हम ले लेते हैं। पहला कंडीशन ये है कि जो टेम्परेचर है वो कम है और कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है। जब टेम्परेचर कम होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, उस समय पे रुबिस्को जो है ये काम करेगा कार्बोक्सिलेस की तरह। कार्बोक्सिलेस नाम से आपको समझ में आना चाहिए, ये कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करने वाला एंजाइम है। तो ऐसे सिचुएशन पे रुबिस्को कार्बन डाइऑक्साइड लेगा और ऑक्सीजन देगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड लेकर के ऑक्सीजन दिया, इसे फोटोसिंथेसिस कहते हैं, हमने सबने पढ़ा हुआ है। अब एक दूसरा कंडीशन मान लीजिए, जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, दोपहर के समय पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, ऐसे समय पे स्टोमेटा जो है वो थोड़ा सा बंद हो जाता है ट्रांसपीरेशन को अवॉइड करने के लिए। तो इस समय पे जो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आ रहे थे उनका कॉन्सेंट्रेशन भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो जो रुबिस्को है अब वो कार्बोक्सिलेस की तरह नहीं एक्ट करेगा, वो ऑक्सीजनेस की तरह एक्ट करता है। मतलब हाई टेम्परेचर पे कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाता है, जिस वजह से रुबिस्को ऑक्सीजनेस की तरह काम करेगा। ऑक्सीजनेस की तरह काम करना मतलब अब ये ऑक्सीजन को फिक्स करेगा और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर देगा। मतलब रुबिस्को ऑक्सीजन लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर देगा। तो this process is called as respiration, इसे हम रेस्पिरेशन कहते हैं। अगर ये रेस्पिरेशन दिन में होता है तो उसे हम कहते हैं PHOTORESPIRATION। क्यों? क्योंकि वो लाइट के प्रेजेंस में हो रहा है।
अब दोस्तों यहाँ पे हमें कुछ और चीजें समझनी है। PHOTORESPIRATION के बाद कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, लेकिन 100% कार्बन डाइऑक्साइड में से 75% कार्बन डाइऑक्साइड कंजर्व हो जाता है, 75% बच जाता है और 25% कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो नेचर को चला जाता है। ये PHOTORESPIRATION तीन सेल ऑर्गेनल्स में होंगे, एक है क्लोरोप्लास्ट, दूसरा है परऑक्सीसोम और तीसरा है माइटोकॉन्ड्रिया। तीन जगह पे PHOTORESPIRATION पाथवे कंप्लीट होगा। तो जब एग्जाम में क्वेश्चन आए तो सबसे पहला हमें सारे सेल ऑर्गेनल्स बनाने होंगे। ये पहला जो सेल ऑर्गेनल्स मैं बना रहा हूँ ये क्लोरोप्लास्ट है। अब क्लोरोप्लास्ट हम सबने पढ़ा हुआ है कि ये डबल मेम्ब्रेन होता है, दो मेम्ब्रेन इसके होते हैं, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन। तो हम दो मेम्ब्रेन बनाएंगे और बगल में लिखेंगे क्लोरोप्लास्ट। दूसरा सेल ऑर्गेनल जो है वो सिंगल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर होता है, तो हम एक ही मेम्ब्रेन बनाएंगे और इसे हम लिख देंगे परऑक्सीसोम। परऑक्सीसोम मतलब इसमें परऑक्साइड होगा, हाइड्रोजन परऑक्साइड। और जो तीसरा सेल ऑर्गेनल है उसे mitochondria, power house of cell इसे कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया भी डबल मेम्ब्रेन है, लेकिन इसके अंदर का मेम्ब्रेन फोल्डेड होता है, इसे क्रिस्टे कहते हैं हम। तो माइटोकॉन्ड्रिया हम ऐसे बनाएंगे। PHOTORESPIRATION स्टार्ट होने के लिए तो सबसे इंपॉर्टेंट कंपाउंड लगेगा। पहले कंडीशन को देख लें। टेम्परेचर ज्यादा है मतलब दोपहर का समय है, तो कार्बन डाइऑक्साइड कम हो गया क्योंकि स्टोमेटा पार्शियली बंद हो गया है। तो जो रुबिस्को है अब ये ऑक्सीजनेस की तरह काम करेगा, मतलब अब ये किसको फिक्स करेगा, ऑक्सीजन को। तो ऑक्सीजन अंदर आएगा तो कंबाइन किससे करेगा, वो कंबाइन करता है आरयूबीपी से, राइबुलोज बाइफॉस्फेट, 5 कार्बन का कंपाउंड है। अब आरयूबीपी का ऑक्सीडेशन होगा, वो टूट जाता है पीजीए और फॉस्फोग्लाइकोलेट में। पीजीए जो है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, 3 कार्बन का कंपाउंड है, तो 5 में से 3 चले गए तो 2 बच गया, जिसे हम फॉस्फोग्लाइकोलेट कहते हैं। अब ये फॉस्फोग्लाइकोलेट में से फॉस्फेट निकल गया, क्या बचा, ग्लाइकोलेट, 2 कार्बन का। ये ग्लाइकोलेट डिफ्यूजन करके परऑक्सीसोम में आ जाएगा, तो ग्लाइकोलेट को, को हम हटा देंगे अब यहाँ पे इसके बाद, और उसमें ऑक्सी जोड़ देंगे, तो क्या वर्ड बन के आएगा, को हटाइए और ऑक्सी जोड़िए तो बन गया ग्लाइऑक्सीलेट। सो ग्लाइकोलेट ग्लाइऑक्सीलेट बन गया 2 कार्बन का, और एच टू ओ टू से कंबाइन करेगा हाइड्रोजन परऑक्साइड, एक अमाइनो एसिड बनाता है जिसका नाम है ग्लाइसिन। तो ग्लाइसिन 2 कार्बन का है, ये ग्लाइसिन डिफ्यूजन करके माइटोकॉन्ड्रिया में आ जाएगा। एक ग्लाइसिन आ गया 2 कार्बन का, एक और ग्लाइसिन आ जाता है 2 कार्बन का। इस तरह से 2 ग्लाइसिन आते हैं, दोनों 4 कार्बन के हो गए।
चार कार्बन में से एक कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाता है और तीन कार्बन जो बचा उसका सेरीन बस बनता है। मतलब क्या, 25 परसेंट एक कार्बन डाइऑक्साइड गया, 75 परसेंट तीन कार्बन का सेरीन बच गया। ये सेरीन डिफ्यूजन करके अब पेरोक्सिसोम में चला जाएगा। सेरीन कन्वर्ट हो जाता है फिर से ग्लिसरिक एसिड में। ग्लिसरिक एसिड बाय डिफ्यूजन अब वो चला जाएगा क्लोरोप्लास्ट में। ग्लिसरिक एसिड अब फॉस्फोराइलेशन करेगा, मतलब उसमें फॉस्फेट ग्रुप जुड़ेगा। सो ग्लिसरिक एसिड फॉस्फोराइलेशन करने के बाद क्या बन जाता है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड पीजीए, ये फॉस्फेट उसे एटीपी देगा। अब आप ध्यान से देखें तो कुल मिला के हमारे पास दो पीजीए हैं, एक पीजीए ग्लिसरिक एसिड से बना है, दूसरा पीजीए आरयूबीपी के टूटने से बना है। तो दोनों पीजीए अब एंटर करेंगे किसमें, केल्विन साइकिल में। सो तीन कार्बन और तीन कार्बन दोनों पीजीए केल्विन साइकिल में आ जाएंगे और जब केल्विन साइकिल कंप्लीट हो जाएगा तब ग्लूकोज बनेगा। PHOTORESPIRATION में नीट में क्वेश्चंस काफी आते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछा जाता है कितना ऑक्सीजन यूज होता है। तो आपको याद रखना है कि ऑक्सीजन यूज दो है, एक स्टार्टिंग में और दूसरा ग्लाइऑक्सिलेट बनने के लिए। कार्बन डाइऑक्साइड कितना लॉस हो गया, सिर्फ एक, यानी 25 परसेंट। और कितने कार्बन बच गए, तीन कार्बन बच गए, यानी 75 परसेंट। और जो बचे वो क्या बन गए, सेरीन बन गए। तो उम्मीद करता हूं कि आपको PHOTORESPIRATION बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप ज़रूर इस चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, लाइक कीजिए। मेरा पहला वीडियो HINDI में है, अगर आपको पसंद आए तो comment box में ज़रूर बताइए।